नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सबका हमारे इस YouTube channel में। आज हम बात करेंगे हर माह में आने वाली प्रदोष व्रत के बारे में। इस बार हम बात करेंगे गुरु प्रदोष व्रत के बारे में, जो जून महीने में पहली तारीख को पड़ने वाली है। आइए हम जानते हैं इस गुरु प्रदोष व्रत की पूजा विधि के बारे में। इस दिन आपको सुबह स्नान करके भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए। पंचामृत का प्रयोग पूजा में अवश्य करना चाहिए। धूप दिखाना चाहिए और भगवान शिव को भोग लगाकर उसके बाद एक संकल्प करना चाहिए। प्रदोष व्रत की पूजा प्रदोष काल में की जाती है। सूर्यास्त के 45 मिनट पहले का समय प्रदोष काल कहलाता है। इस समय में भगवान शिव और माता पार्वती की विशेष पूजा अर्चना करने से विशेष आशीर्वाद की प्राप्ति होती है और कई गुना लाभ प्राप्त होता है। प्रदोष व्रत को अन्य सभी दूसरे व्रतों से अधिक शुभ और महत्वपूर्ण माना जाता है। माना जाता है कि एक वर्ष तक लगातार यह व्रत करने से महादेव हर मनोकामना की पूरी करते हैं। यह व्रती के सभी पाप, कष्टों, दोषों और संकटों को भी हर लेते हैं। देवी भागवत में प्रदोष को देवी व्रत माना गया है। ऐसा भी कहा जाता है कि इस दिन देवाधिदेव महादेव सायंकाल के समय देवी पार्वती को कुशासन पर विराजमान कर उनके सामने देवताओं के साथ नृत्य करते हैं। इसलिए इस दिन उपवास करके सायंकाल में देवी पार्वती की पूजा करनी चाहिए। प्रदोष का व्रत करने से दरिद्रता और कर्ज के भार से छुटकारा मिलता है। संसार की पीड़ा से व्यथित मनुष्यों के लिए प्रदोष पूजा और व्रत पार लगाने वाली नौका के समान है। प्रदोष काल में भगवान शंकर की प्रार्थना करने से दीर्घायु की भी प्राप्ति होती है और व्यक्ति सदा निरोग रहता है। पुराणों के अनुसार जो लोग प्रदोष काल में भक्तिपूर्वक भगवान शिव की पूजा करते हैं, उन्हें धन धान्य, स्त्री पुत्र और सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है। साथ ही उन्हें हर क्षेत्र में उन्नति मिलती है। इस माह में दो गुरु, गुरु प्रदोष व्रत पड़ने वाले हैं। पहला 1 जून 2023 को और दूसरा 15 जून 2023 को मनाया जाएगा। 1 जून को मनाए जाने वाले गुरु प्रदोष व्रत का शुभ मुहूर्त होगा, जो कि सुबह 1 जून 2023 बृहस्पतिवार को एक बजकर चालीस मिनट से दोपहर एक बजकर चालीस मिनट से शुरू हो जाएगा और दूसरे दिन 2 जून 2023 शुक्रवार को दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट पर ख़त्म हो जाएगा।
तो ये थी प्रदोष व्रत से जुड़ी कुछ जानकारी। अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले कुछ नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।